Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। फ्रेंड्स, आज कोई व्लॉग शेयर नहीं करने वाली हूँ आप लोगों के साथ। आज मैं थोड़ा सा डिफरेंट वीडियो लेकर आई हूँ। अभी कुछ दिन पहले मैंने होम टूर दिया था आप लोगों को, तब कुछ फ्रेंड्स ने कमेंट किए कि जो interior work मेरे घर में हुआ है उसका कॉस्ट क्या है और मटेरियल कौन सा यूज़ हुआ है, थोड़ा सा बताइए। तो मैंने सोचा कि सबको अलग-अलग बताने से अच्छा है मैं एक प्रॉपर वीडियो बना दूं। और आज को जो वीडियो है, अब आप लोग समझ गए होंगे कि किस टॉपिक पे है। तो आज का जो वीडियो है वो है मेरे घर के interior work पर कि क्या कॉस्ट है, किस तरह से है। ठीक है जी, तो मुझे जितना नॉलेज है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी। और अगर आप भी जो है घर में interior work करवाना चाहते हैं तो थोड़ा सा आप लोगों को आइडिया आ जाएगा कि किस तरह से करवाना चाहिए, कैसे। ठीक है जी, क्योंकि मैंने भी जब अपने घर में वर्क करवाया था तो मैंने भी यूट्यूब पे, गूगल पे, इन्हीं सब जगह पे सर्च किया था। ठीक है जी, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ आप लोगों के लिए। और अभी मैं जाने वाली हूँ कहीं बाहर, तो मैंने सोचा कि एक अच्छी सी शुरुआत कर दी जाए वीडियो की, क्योंकि आप लोग मुझे भी तो मिस कर रहे होंगे ना। अगर व्लॉग बनाती तो पूरे व्लॉग में जो है मैं आप लोगों को नज़र आती, पर अब व्लॉग तो मैं बना नहीं रही हूँ। तो मैंने सोचा चलो स्टार्ट जो है मैं कर देती हूँ। और चलिए अब मैं जाती हूँ बाहर और आप लोग देखिए आगे का वीडियो। रुकिए रुकिए, एक और बात, अगर ये वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। और अगर थोड़ा ज़्यादा ही पसंद आ जाए तो आप चाहे तो मेरे चैनल को subscribe भी कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले दिनों में मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस, व्लॉग्स लेकर आऊँगी। ठीक है जी, तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम शुरू करते हैं आज का वीडियो। हाँ जी, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेरे लिविंग रूम से। लिविंग रूम में हमने रखा है ये एक बेसिक सा टीवी यूनिट और साथ ही ये वुडन वॉल। तो सारे फर्नीचर का जो है कॉस्ट बताने से पहले और डिटेल में आप लोगों को सब कुछ बताने से पहले मैं एक चीज़ आप लोगों को बता देती हूँ कि जो भी टोटल फर्नीचर मेरे घर का बना था उसमें टाइम लगा था करीबन डेढ़ महीना और दो बंदे वर्क कर रहे थे और पर डे चार्जेस थे उनके सेवन हंड्रेड रुपीज़। ठीक है जी, तो पंद्रह सौ रुपये मजदूरी जो है हमने पर डे दी है।
डेढ़ महीने तक और उसमें जो ये टोटल फर्नीचर जो है वो हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो आगे जो भी मैं फर्नीचर का आप लोगों को टोटल कॉस्ट बताऊंगी, वो सिर्फ मटेरियल कॉस्ट मैं आप लोगों को बताऊंगी। उसमें कारपेंटर का जो चार्जेस है वो अलग से रहेगा। ठीक है जी तो चलिए अब सबसे पहले बात कर लेते हैं ये टीवी यूनिट की। ये हमने बिल्कुल बेसिक सा एक टीवी यूनिट बनवाया है यहाँ पे और बैक में हमने ये एक लाइटिंग दी है और नीचे की तरफ हमने तीन ड्रॉर बनवाए हैं, बिल्कुल सिंपल। और लाइट की वजह से जो है इसका जो लुक है वो काफ़ी अच्छा आ रहा है। पहले हम लाइट नहीं देने वाले थे और बाद में जो ये आइडिया रखा गया लाइट का, तो इस वजह से लाइट जो है ओपन है। अगर पहले हमने सोचा होता कि हम इसमें लाइटिंग रखेंगे तो ये लाइट जो है ओपन नहीं होती, ये हाइड हो सकती थी, पर ये आइडिया बाद में आया <laughs> तो इस वजह से जो है ये लाइट ओपन दी गई है। आ, बाकी इस तरह से है पूरा ये टीवी यूनिट और इसका टोटल कॉस्ट रहा है फाइव थाउजेंड। और इसमें जो सनमाइका यूज़ हुई है वो है ग्लॉसी लुक में सनमाइका है और ये काफ़ी अच्छी होती है ये वाली सनमाइका। इसकी ख़ास बात ये होती है कि ये क्लीन करने में बहुत इजी होती है। बस एक कपड़े से अगर आप इसको सिंपल कपड़े से भी अगर पोंछेंगे तो ये साफ़ हो जाती है। तो इस वजह से जो है मेरे घर में सारा जो भी फर्नीचर है उसमें जो सनमाइका यूज़ हुई है वो ये ग्लॉसी जो सनमाइका है वो ही यूज़ हुई है। ठीक है जी, और शाइन भी इसकी काफ़ी अच्छी होती है तो फर्नीचर देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। चलिए अब बात करते हैं ये वुडन वॉल के बारे में। और हाँ, जो टोटल जो भी फर्नीचर बना हुआ है वो सारा प्लाईवुड है। किसी ने मुझसे क्वेश्चन भी किया था होम टूर वाले वीडियो में कि दीदी ये जो फर्नीचर है वो प्लाईवुड है। हाँ जी, तो ये सारा जो है प्लाईवुड है और प्लाई जो इसमें यूज़ हुई है वो है नाइनटीन एम एम की प्लाई इसमें यूज़ हुई है। ठीक है, जितना मुझे नॉलेज है उतना मैं आप लोगों को <laughs> बता रही हूँ। ठीक है, और इसके अलावा आपके अगर कोई क्वेश्चन हो तो वो आप लोग मुझसे कमेंट्स में पूछ लेना। ठीक है, तो हाँ, अब बात करते हैं इस वुडन वॉल के बारे में। तो इसमें भी जो भी सनमाइका यूज़ हुई है वो ग्लॉसी यूज़ हुई है। कलर कॉम्बिनेशन हमने रखा है डार्क और लाइट। तो डार्क कलर है ये, बहुत मतलब डार्क कॉफ़ी टाइप का कलर है और साथ ही ये बिल्कुल लाइट क्रीम कलर है, जो देखने में आपको वाइट लग रहा होगा वीडियो में, बट ये बहुत लाइट क्रीम कलर है और साथ ही ये डार्क कॉफ़ी कलर। ठीक है जी, ये कलर कॉम्बिनेशन है। और इस वॉल का जो कॉस्ट अगर मैं आपको बताऊं तो ये थोड़ा सा कॉस्टली हो गई।
क्योंकि इसमें जो है लाइटिंग का भी काम हुआ है। तो मैं आपको इस वुडन वॉल का जो टोटल कॉस्ट है वो लाइट फिटिंग के साथ बता रही हूँ। ये वुडन वॉल का कॉस्ट रहा करीबन ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड, ठीक है जी, क्योंकि इसमें जो है मटेरियल भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ हुआ है, क्योंकि काफ़ी बड़ी वॉल ये बनी है। पर ये मेरे घर में मुझे सबसे बेस्ट जो जितना भी फर्नीचर बना है ना, मुझे उसमें ये सबसे बेस्ट लगती है, ठीक है जी। तो ये था लिविंग रूम का फर्नीचर। हाँ जी, तो अब आ जाते हैं आंगन में, और आंगन में है ये आ, मेरा प्यारा सा छोटा सा मंदिर। तो पहले मैं आप लोगों को जो है पूरा अच्छे से दिखा देती हूँ मेरा मंदिर किस तरह का है, और फिर मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगी क्या मटेरियल है इसका, टोटल कॉस्ट क्या है, ठीक है जी। तो ये है पूरा मंदिर हमारा इस तरह से। तो देखिए नीचे जो रखी है हमने दो ड्रॉर रखी है, फिर उसके ऊपर जो है एक सिंगल ड्रॉर है, और फिर ये इस तरह से डिज़ाइन है इसमें, और बीच में इसमें हमने लगवाए हैं शीशे, ठीक है जी। और ऊपर ये बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन है। तो ये है हमारा मंदिर। कलर है इसका बिल्कुल लाइट क्रीम कलर है ये, जो आपको वीडियो में देखने में बिल्कुल वाइट लग रहा होगा, पर ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि बिल्कुल वाइट कलर नहीं है। और ये वही सनमाइका है जो हमने टीवी यूनिट में यूज़ की है, वही सेम सनमाइका जो है हमने यूज़ की है वुडन वाली वॉल में, और वही सनमाइका हमने यूज़ की है इसमें मंदिर में, ठीक है। ग्लॉसी लुक में है सनमाइका, जो काफ़ी अच्छी शाइन देता है और बहुत अच्छी लग रही है। और ये जो आप बैक में जो लाइटिंग की डिज़ाइन देख रहे हैं, ये है कोरियन स्टोन मार्बल, ठीक है, जो कि हमने अलग से लिया है, और इसका कॉस्ट है इसमें सिक्स थाउजेंड। और ये जो आ, जो पत्थर बोल सकते हैं हम इसको, ये जो पत्थर है ये हमने कहीं से मंगवाया था और उसके बाद जो है हमने इसमें आ, मंदिर में इसको अटैच करवा लिया। और इस मंदिर का टोटल कॉस्ट है, मटेरियल कॉस्ट मैं आपको बता रही हूँ, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है जी, with lighting with marble, okay. तो ये था मंदिर का कॉस्ट। अब आते हैं हम झूले पे।
तो ये भी मेरे घर का बहुत अच्छा एक चीज़ है, मुझे जो बहुत अच्छी लगती है। तो ये भी हाँ जो भी फर्नीचर है वो टोटल सब कुछ प्लाईवुड है, पीवीसी नहीं है, टोटल प्लाईवुड है। किसी फ्रेंड ने मुझसे पूछा था कि प्लाईवुड है या पीवीसी है, तो हाँ मैं बता देती हूँ, ये टोटल प्लाईवुड में है और जो भी वर्क हुआ है। और झूले में भी जो सनमाइका हमने यूज़ की है वो ग्लॉसी ही रखी है, क्योंकि इसको क्लीन करना, ये थोड़ी कॉस्टली ज़रूर होती है ग्लॉसी जो होती है, पर इसको क्लीन करना इजी होता है। इस वजह से जो है हमने सारा फर्नीचर और ये ग्लॉसी सनमाइका में ही बनवाया है। ठीक है जी, और ये है इस तरह का फुल लुक झूले का। और इसमें बैक में हमने लगवाया है ये जो गद्दी आप देख रहे हैं बैक की, वो है लेदर में, और जो सिटिंग वाली है वो है कपड़े की, और वो इस वजह से हमने बनवाई है। हम चाहते तो सिटिंग वाला जो गद्दा है वो भी हम लेदर में बनवा लेते, पर लेदर जो है बैठने में थोड़ा सा सर्दियों में ठंडा रहता है, गर्मियों में गर्म रहता है, तो इस वजह से हमने जो सिटिंग वाला जो है गद्दा वो बनवाया है हमने कपड़े में, और जो बैक सीट है वो हमने बनवाई है लेदर की। ठीक है जी, और ये है पूरा लुक झूले का, और इसकी टोटल कॉस्ट है पंद्रह हज़ार। ठीक है जी, तो ये मटेरियल कॉस्ट मैंने आप लोगों को बताया है। ठीक है, कारपेंटर के जो चार्जेस है वो अलग है, और झूला बनने में करीबन टाइम लगा था एक हफ्ता। ठीक है, अब बारी आती है आंगन में ही ये हमने बनवाया है एक काउंटर वॉश बेसिन। तो पहले जो है हम मार्केट से ही लेकर आने वाले थे काउंटर वॉश बेसिन, पर जब मैं वो देखने गई तो वो बहुत ज़्यादा छोटा सा लग रहा था, छोटू सा था, था क्यूट सा, बट वो बहुत ज़्यादा छोटा लग रहा था मुझे। तो इस वजह से जो है हमने ये भी कारपेंटर से ही बनवाया है। तो ये इस तरह से बनवाया हुआ है, नीचे ये स्टील के पैर लगे हुए हैं, क्या बोलेंगे यार इनको, नट्स गट्स जो भी बोले मुझे ध्यान नहीं आ रहा है अभी। तो ये नीचे इस तरह से स्पेस रखा गया है ताकि क्लीनिंग जो है अच्छे से हो जाए। ठीक है जी, और उसके ऊपर जो है एक ड्रॉर रखी है, फिर वॉश बेसिन है, फिर ये फ्रंट में एक फ्रेम बनवाया है हमने वुडन का ही, प्लाईवुड का ही। ठीक है जी, उसके ऊपर ये एक ब्लैक मिरर, ये भी हमने जो है कारपेंटर से ही बनवाया था, बिल्कुल मैच मैचिंग करता हुआ, क्योंकि हमें ब्लैक में ही चाहिए था मिरर भी। तो ये इस तरह से वॉश बेसिन हमने रखा है।
ठीक है? और कुछ जो हम मार्केट में देखने गए थे वो छोटा भी था और कुछ जो चीज़ हम घर पे बनवाते हैं कारपेंटर से, वो चीज़ें जो है देखने में भी अच्छी होती हैं और चलती भी अच्छी है। मतलब मटेरियल जो होता है वो भी अच्छा यूज़ किया जाता है तो वो काफ़ी टाइम तक टिकता है, काफ़ी टाइम तक चलता है। मार्केट से जो हम चीज़ें लेकर आते हैं वो इतना अच्छा मटेरियल यूज़ नहीं करते हैं। इस वजह से हमने जो ये काउंटर वॉश बेसिन है वो भी कारपेंटर से ही बनवाया। हाँ जी तो अब आ जाते हैं किचन में और हम हाउस वाइफ का जो सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड होता है वो किचन में ही होता है। तो ये है वो जगह जहाँ मेरा सबसे ज़्यादा टाइम जाता है। और किचन की अगर हम बात करें तो किचन में जो वर्क हुआ है वो सारा प्लाईवुड है, पीवीसी नहीं है, मैं क्लियर कर देती हूँ। किसी फ्रेंड ने मुझसे पूछा भी था जब मैंने अपने किचन का टूर दिया था तो मुझे पूछा था कि ये पीवीसी है या प्लाईवुड है, तो मेरा जो किचन है पूरा वो प्लाईवुड है, पीवीसी नहीं है। हम जब किचन बनवा रहे थे तो हमने दोनों चीज़ों पे सर्च किया था, पीवीसी और प्लाईवुड, बट एंड में जो है हमने प्लाईवुड को ही चूज़ किया, क्योंकि कारपेंटर ने भी बोला कि ये थोड़ा सा ज़्यादा टाइम टिकता है, मजबूत होता है, तो इस वजह से जो है हमने प्लाईवुड को ही चुना। ठीक है जी, तो टोटल प्लाईवुड वर्क है, कलर कॉम्बिनेशन है वाइट एंड ब्लैक और प्योर वाइट कलर है, ये क्रीम कलर नहीं है, प्योर वाइट कलर है। तो किचन जो है वो मेरा pure white and black colour में बना हुआ है और ये दो साइड जो है स्लैब्स बनी हुई है और दोनों में जो है ड्रॉर बनी हुई है। इस तरह से काउंटर टॉप के नीचे भी इस तरह से ड्रॉर्स बनी हुई है और ऊपर की तरफ भी दोनों साइड जो है स्टोरेज है किचन में। तो काफ़ी है, थोड़ा छोटा पर स्टोरेज काफ़ी है मेरे किचन में। और अब बात करते हैं किचन का टोटल कॉस्ट क्या है। तो इस किचन का टोटल कॉस्ट है एक लाख रुपए। ठीक है जी, और ये मटेरियल कॉस्ट मैं आप लोगों को बता रही हूँ, कारपेंटर के चार्जेस इसमें नहीं है। ठीक है जी, तो ये है मेरे किचन का कॉस्ट। और बाकी मेरे किचन का जो फुल टूर है वो मैं पहले ही अपने चैनल पे दे चुकी हूँ, तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ चेक कर लेना। ठीक है जी, और ये चिमनी जो है वो अलग से लगवाई हुई है, वो <laughs> ये जो मैंने आपको कॉस्ट बताया है उसमें नहीं है। ठीक है जी, तो ये है मेरा पूरा किचन। हाँ जी, अब आ जाते हैं मेरे रूम में और यहाँ पे हमने बनवाया है एक ये ड्रेसिंग टेबल, जो कि पूरा लुक मैं आप लोगों को पहले दिखा देती हूँ, फिर मैं आप लोगों को बताऊँगी क्या कॉस्ट रहा है इसमें, क्या मटेरियल है। ठीक है जी तो ये है पूरा लुक, बिल्कुल बेसिक सा, सिंपल सा, बड़ा सा ड्रेसिंग टेबल हमने बनवाया है, क्योंकि पहले मेरे पास जो ड्रेसिंग टेबल था वो बहुत छोटा था, <laughs> उसका मिरर काफ़ी छोटा था, तो इस बार जो है मैंने थोड़ा सा बड़े मिरर वाला ड्रेसिंग टेबल बनवाया है। और इसमें है ये स्टोरेज जो थोड़ा सा फैला हुआ है, तो प्लीज़ आप इसको इग्नोर कीजिएगा। इसमें मैं अपने डेली यूज़ के जो भी कपड़े हैं वो रखती हूँ। और नीचे ये ड्रॉर्स बनी हुई हैं तीन, इस तरह से। ठीक है जी। और हाँ, अब बात कर लेते हैं ड्रेसिंग का जो कलर है वो वही सनमाइका हमने यूज़ की है, ग्लॉसी और बिल्कुल लाइट क्रीम कलर की है। और टोटल कॉस्ट जो है मेरी ड्रेसिंग का वो है बीस हज़ार रुपये। ठीक है जी। और जो मिरर है, जो ये हैंडल्स है, वो सभी उसी में इंक्लूड है। ठीक है। और ये मेरे रूम का जो बेड है वो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है कि बेड पुराना है और जो बैक साइड है वो हमने चेंज करवा लिया था, नया बनवा लिया था, बाकी बेड जो है वो पुराना ही है। ठीक है जी। तो ये हो गया मेरे रूम का फर्नीचर। अब चलते हैं बच्चों के रूम में। हाँ जी, तो बच्चों के रूम में बनवाया था हमने एक ये बेड और साथ ही एक स्टडी टेबल। ठीक है जी। तो बेड में ये सनमाइका हमने लगवाई है बेबी पिंक कलर की, और बैक में ये सीट लगवाई है लेदर की, और ये एक बॉक्स बनवाया है साइड में। दोनों साइड में बॉक्स नहीं बनवाए हैं बेड के, क्योंकि फिर रूम में थोड़ा सा स्पेस कम रहता अगर दोनों साइड बॉक्स लगवाते तो, तो सिर्फ एक साइड ही लगवाया है। और ये जो वार्डरोब्स आप देख रहे हैं ये पहले से ही बनी हुई थी, और जो कलर है वो था वाइट और ब्लैक, तो हमने जो है ब्लैक को यहाँ से रिमूव कर दिया और उसी ब्लैक कलर पे ही जो है हमने पिंक कलर करवा दिया, क्योंकि रूम का थीम जो था वो पिंक था, तो इस वजह से हमने जो है मैच बैठाने के लिए इसको और पिंक कलर में करवा दिया था। वार्डरोब पहले से ही बनी हुई थी। और ये जो सनमाइका है ये ग्लॉसी नहीं है जो पहले वार्डरोब में लगी थी, ये है रफ वाली सनमाइका। तो इसको क्लीन करना बहुत मुश्किल होता है, इसमें जब कुछ फंस जाता है ना तो उसको क्लीन करना मुश्किल हो जाता है, तो इस वजह से जो है मैंने ग्लॉसी वाली सनमाइका इस बार फर्नीचर में यूज़ की है सारी। ठीक है जी। और यहाँ पर हमने ये बनवाया है स्टडी टेबल, तो हाँ सबसे पहले मैं बेड का आपको कॉस्ट बता देती हूँ। बेड का कॉस्ट है ट्वेंटी थाउज़ेंड, ठीक है जी। और मैं खोल के नहीं दिखाऊंगी, बाकी पूरा अच्छे से स्टोरेज है बेड में। कभी किसी व्लॉग में आप लोगों के साथ मैं शेयर कर दूंगी, आज मैं आप लोगों को <laughs> बेड खोल के नहीं दिखाऊंगी, ठीक है जी। और यहाँ पर एक ये स्टडी टेबल बनाया गया है और इसका कॉस्ट है स्टडी टेबल का five thousand total cost with chair, और इसका कॉस्ट था फाइव थाउजेंड, ठीक है जी, मटीरियल कॉस्ट।